दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel medicalinfo में। मैं आप सभी का दोस्त Shivam saini. आपको कहीं दाद है वो ठीक नहीं हो रहा है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी खास होने वाली है। जी दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं panderm plus cream के बारे में। दोस्तों, इसका यूज क्या होता है और इसे प्रयोग किस प्रकार किया जाता है, इसका मार्केट में प्राइस कितना है, दाद और फंगल इन्फेक्शन के होने के क्या कारण हो सकते हैं, आज हम इसी बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अगर ये जानकारी आपको चाहिए तो बने रहिए हमारे वीडियो के लास्ट तक। और दोस्तों, यदि आप हमारे channel पर नए आए हैं तो channel को subscribe kijiye तथा Bell icon को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए समय वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। Panderm plus cream के निर्माण की बात करते हैं। दोस्तों, इसका निर्माण जो है वो मैकलोड फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा किया जाता है। और दोस्तों, इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं, यानी कि दोस्तों इसमें क्या क्या मिला हुआ होता है। दोस्तों, इसमें clobetasol propionate, neomycin sulphate and miconazole nitrate आदि साल्ट इसमें मिले हुए होते हैं। दोस्तों, बात करते हैं panderm plus cream के प्राइस के बारे में। दोस्तों, ये आपको मार्केट में कितने रुपए का मिल जाता है। इसके प्राइस की बात की जाए तो ये आपको मार्केट में अस्सी रुपये से नाइन्टी रुपये के बीच में मार्केट में मिल जाता है। अब हम बात करते हैं panderm plus cream के यूज के बारे में। इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। इसका जो मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है वो फंगल इन्फेक्शन हो जाने पर, दाद यानी कि रिंगवार्म हो जाने पर, सोराइसिस हो जाने पर, डर्मटाइटिस हो जाने पर, एक्जिमा हो जाने पर, जाग खुजली हो जाने पर, सिर में दाद हो जाने पर, bacterial infection and athlete foot या स्किन इन्फेक्शन आदि कंडीशन में हम panderm plus cream का यूज कर सकते हैं। बात करते हैं फंगल इन्फेक्शन होता किन कारणों से है। कुछ लोगों की जो इम्यूनिटी पावर है वो काफ़ी कमज़ोर होती है। इम्यूनिटी पावर का कमज़ोर होना फंगल इन्फेक्शन होने का एक मुख्य कारण होता है। त्वचा का नम रहना भी दाद होने का एक प्रमुख कारण होता है। जैसे कि दोस्तों, जांघों के बीच की जगह में हमेशा नमी रहती है तो फंगल इन्फेक्शन वहाँ काफ़ी जल्दी होता है। और दोस्तों, यदि आप कोई फंगल इन्फेक्शन वाले व्यक्ति के संपर्क में आ जाते हैं तो इससे आपको फंगल इन्फेक्शन काफ़ी जल्दी हो सकता है। दोस्तों, हम बात करते हैं fungal infection cream का प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों, हमें प्रभावित त्वचा को पहले अच्छे तरीके से धो लेना है, फिर उसे सूख जाने देना है। सूख जाने के बाद हमें panderm plus cream की कुछ मात्रा अपने प्रभावित त्वचा पर लगा करके उसे घंटे या दो घंटे के लिए हमें ऐसे ही छोड़ देना है। आपको कहीं फंगल इन्फेक्शन है और दोस्तों जगह काफ़ी गंदी है, यानी कि दोस्तों आपने उसे साफ़ नहीं किया, उसके ऊपर आपने panderm plus cream लगा लिया है, तो दोस्तों जो क्रीम का वर्क है वो काफ़ी धीमा हो जाता है, इसलिए उसको ठीक होने में काफ़ी दिन लग जाते हैं। तो क्रीम का जो उपयोग है वो हमें अपने बाहरी अंगों पर ही करना चाहिए। Panderm plus cream का जो उपयोग है वो हमें अपने डॉक्टर से परामर्श करने के बाद ही करना चाहिए। बात करते हैं panderm plus cream के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों, इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि दोस्तों त्वचा पर जलन महसूस होना, त्वचा रूखी हो जाना, त्वचा पतली हो जाना, त्वचा लाल हो जाना और दोस्तों खुजली होना आदि इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं panderm plus cream का उपयोग हमें किस कंडीशन में नहीं करना है। यदि आपको गंभीर एलर्जी है तो उस कंडीशन में हमें panderm plus cream का उपयोग नहीं करना चाहिए। बात करते हैं कुछ लोगों के सवालों के बारे में। कुछ लोगों का सवाल होता है क्या स्तनपान कराने वाली महिला को या गर्भवती महिला को हम panderm plus cream का उपयोग करा सकते हैं? तो दोस्तों गर्भवती महिला में या स्तनपान करने वाली महिला में panderm plus cream का उपयोग कराने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर करनी चाहिए। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है क्या panderm plus cream लत बन सकती है? तो तो panderm plus cream की लत नहीं लगती है। और कुछ लोगों का सवाल होता है क्या ड्राइविंग करते समय या कोई मशीन चलाते समय हम panderm plus cream का उपयोग कर सकते हैं? तो ड्राइविंग करते समय या कोई मशीन चलाते समय हम panderm plus cream का उपयोग कर सकते हैं। तो तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।